एवरीवन, इस वीडियो में हम class 6 subject social science की, अ, assessment worksheet 6 करेंगे। डेट है इसकी 1 नवंबर 2021। असेसमेंट के मैक्सिमम मार्क्स हैं 20। तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हमारे चैनल Mind Boosting Classes को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। और ये आपका असेसमेंट है तो कोशिश कीजिए इसको आप खुद से सॉल्व करें। और अब तक हमने जितनी भी वर्कशीट्स पढ़ी हैं उन्हीं में से ये असेसमेंट लिया गया है। तो शुरू करते हैं। Darken the circle of the correct answers of the following questions. Questions में आपको करेक्ट आंसर्स पर सर्कल करना है। ये जो क्वेश्चन है 4 मार्क्स का है, यानी हर एक क्वेश्चन के एक एक मार्क्स हैं। तो 4 क्वेश्चन पूछे गए हैं तो इन चारों क्वेश्चंस के आपके 4 मार्क्स हो जाएँगे। तो ये एमसीक्यूज हैं। क्वेश्चन 1 है from which of the following states were Harappan use to import copper, यानी कौन से स्टेट में से हड़प्पन्स कॉपर जो है यूज यानी लाया करते थे, इंपोर्ट कौन से स्टेट से करते थे, राजस्थान, केरला, पंजाब या बिहार। सो, इसका राइट आंसर आपका ए रहेगा, राजस्थान। ठीक है, फिर सेकंड क्वेश्चन है from which of the following state was Lothal city situated. Lothal city कौन से स्टेट में सिचुएटेड थी, पंजाब में, हरियाणा में, राजस्थान में या फिर डी गुजरात में। So right answer is D Gujarat में। फिर आ जाता है आपका third question, which of the following river was located near the Mohenjodaro city. Mohenjodaro city के आसपास कौन सी रिवर लोकेटेड थी, रावी, चेनब, झेलम या Sindhu. So right answer is D Sindhu. फिर करते हैं अपना question number 4, from which of the following country did the Harappans import tin metal. Tin जो धातु होता है, टिन मेटल, वो कौन से कंट्री से हड़प्पन्स इंपोर्ट किया करते थे यानी लिया करते थे, चाइना से, ओमान से, ईरान से या अफ्रीका से। सो राइट आंसर है ईरान। ईरान से ही जो है टिन लाया जाता था। सब हमने वर्कशीट में पढ़ा है। क्वेश्चन फिफ्थ है write the name of any two main cities of the Harappan civilization. Harappan civilization से आपको किन्हीं दो मेन सिटीज का नाम बताना है। तो मेन सिटीज शुरू से ही हड़प्पा और मोहनजोदारो ही ले रही हैं, है ना। सो ये दो मेन सिटीज थी हड़प्पन सिविलाइजेशन की, इनके आप नाम लिख देंगे और ये 2 मार्क्स का आपका क्वेश्चन है। फिर देखते हैं अपना question number 6, from where were precious stones imported in Harappan civilization. ये भी 2 मार्क्स का क्वेश्चन है। इसमें पूछा है हड़प्पन सिविलाइजेशन में प्रीशियस स्टोन यानी बहुमूल्य पत्थर कहाँ से लाए जाते थे। सो इसका आंसर लिखेंगे the people of the Harappan civilization imported precious stones from Iran and Afghanistan. Iran और अफगान-, अफगानिस्तान से, अ, ये प्रीशियस पत्थर लाए जा से, ला-, लाए जाते थे। फिर है आपका क्वेश्चन 7, 2 मार्क्स का, write any 2 sources to know the past. Past को जानने के लिए आपको कोई 2 स्रोत बताने हैं।
सो दैट इज़ क्या हो जाएगा आपका? First tool, second sculpture. Tool का मतलब औजार, स्कल्पचर का मतलब मूर्तियाँ। ये दो ही ऐसे स्रोत हैं, सोर्सेज हैं जिनसे हमें पास्ट के बारे में पता चलता है। क्वेश्चन एट का आंसर थोड़ा बड़ा होगा क्योंकि क्वेश्चन एट थ्री मार्क्स का है और इसमें पूछा है how was the division of cities in Harappan civilization. Harappan civilization में सिटीज़ का डिवीजन किस तरीके से होता था? सो आंसर लिखेंगे the cities in Harappan civilization were divided into two parts. Cities जो थी दो भागों में बांटी जाती थी। The part that was build on a raised height is called the citadel. The part with a low height but a larger area is called the lower town. जो ऊंचाई पर बना होता था लेकिन छोटा पार्ट होता था उसे हम सिटिडल कहते थे, और जो पार्ट नीचे बना हुआ था यानी निचले हिस्से पर बनाया जाता था लेकिन उसकी जगह बड़ी होती थी उसको लोअर टाउन कहते थे। The citadel was build on a raised ground and had a high walls made of bricks. जो सिटिडल था वो एक बड़े जो है, अ, मतलब छोटे ग्राउंड में बनाया जाता था। अ, यहाँ पर लिखा है ना, यहाँ पर लिखा है रेज्ड ग्राउंड यानी थोड़ा ऊँचे ग्राउंड में बनाया जाता था और उसकी हाई दीवारें हुआ करती थी। जैसे देखो ये आपका सिटाडेल है, इसमें ऊँची ऊँची दीवारें हुआ करती थी जो कि ब्रिक्स से बनी होती थी। ठीक है, फिर आ जाता है आपका नाइन्थ क्वेश्चन, ये तीन मार्क्स का है। इसे करने से पहले देखिए, अगर आप पीडीएफ बनाना सीखना चाहते हैं, इमेज से पीडीएफ कैसे बनाएँ, तो इस चीज़ के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको मैं एक लिंक दे दूंगी, उसे जाकर आप लोग देख लीजिएगा। ठीक है, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है, काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे इसलिए वो वीडियो बनाई गई है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाकर देख सकते हैं। और भी कोई डाउट हो तो उसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप पूछ लीजिएगा। तो क्वेश्चन नाइन देखते हैं, what did people of village do in Harappan civilization for their livelihood. Harappan civilization के लोग क्या किया करते थे अपने, अ, जीवन के लिए, यानी वो क्या करते थे जिससे उनका जीवन चल सके। गांव के हड़प्पन सिविलाइजेशन के लोगों के बारे में बात की जा रही है। सो नाइन्थ क्वेश्चन जो है तीन मार्क्स का है, इसका आंसर आप लिखेंगे, in the Harappan civilization the people of all village grew grains and kept animals. Harappan civilization में गांव के लोग ग्रेन्स और एनिमल्स को पाला करते थे, ग्रेन्स उगाया करते थे और एनिमल्स को पाला करते थे। Farmers and herders used to give food items to the rulers, writers and artisans living in the cities. Farmer और हर्डर्स यानी जो किसान और चरवाहे हुआ करते थे वो ही खाने पीने की चीज़ सिटीज़ में रहने वाले रूलर यानी शासक, राइटर यानी लेखक और आर्टिस्ट के पास पहुंचाया करते थे, दस्तेकारों के पास। Plant residues shows that the Harappan grew wheat, barley, pulses, peas, paddy, sesame and mustard. जो प्लांट के अवशेष बचे हैं उनसे पता चलता है कि Harappans wheat, barley, pulses, peas, paddy, sesame और मस्टर्ड उगाया करते थे, ठीक है? तो इस तरीके से आंसर नंबर नाइन हो जाएगा थ्री मार्क्स का। फिर क्वेश्चन नंबर टेन है, उसे करने से पहले देखिए हमारे चैनल पर हर महीने नया कंपटीशन होता है। हमारा जो चैनल है माइंड बूस्टिंग कंपटीशन यानी एम बी सी उस पर हमेशा नए कंपटीशन होते रहते हैं। नवंबर मंथ का कंपटीशन के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगी। नवंबर मंथ में स्टोरी टेलिंग कंपटीशन होने वाला है। स्टोरी टेलिंग कंपटीशन की अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाइए। डिस्क्रिप्शन में मैं इस चीज़ की भी आपको लिंक दे दूँगी। तो दो वीडियो की लिंक है डिस्क्रिप्शन में, दोनों को आप अच्छे से देख लीजिएगा और स्टोरी टेलिंग कंपटीशन में प्राइजेस जीतने के लिए ज़रूर हिस्सा लीजिएगा। फिर देखते हैं अपना टेंथ क्वेश्चन जो कि थोड़ा बड़ा है, क्योंकि ये चार मार्क्स का है। इसमें है describe the great bath found in Mohenjodaro. Mohenjodaro में जो बड़ा सा तालाब है उसके उसके बारे में आपको डिस्क्राइब करना है, कुछ पंक्तियाँ लिखकर बताना है, ठीक है। तो आइए क्वेश्चन टेन देखो, इसका आंसर आप कैसे करेंगे। The great bath is considered as one of the most impressive structure of Mohenjodaro. Mohenjodaro का बहुत अच्छा इंप्रेसिव स्ट्रक्चर ग्रेट बाथ को कहा जाता है। It is a rectangular structure made of bricks and bitumen, ठीक है। तो ये जो है कैसा होता है, रेक्टेंगुलर होता है और ब्रिक्स और बिटुमिन से बना होता है। एक तार भी देखो, बिटुमिन का मतलब तार होता है, ठीक है। बिटुमिन और tar has been use to water tighten it. पानी टाइटन करने के लिए, यानी पानी उसमें से आसपास से निकले निकले ना, इसलिए तार से उसमें लगाए गए हैं। It resemble a swimming pool and was perhaps use for bathing on special occasions. Swimming pool जैसा ही है और शायद से स्पेशल ओकेशंस पर उसका यूज़ किया जाता होगा नहाने के लिए। यहीं आज की वर्कशीट फिनिश होती है। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। Please like the video, subscribe our channel. Thank you.